हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करेंगे एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक। अगर आप बीटेक कर रहे हैं automobile engineering में या बी वोकेशनल कोर्स कर रहे हैं automobile engineering में या फिर आप डिप्लोमा कोर्स कर रहे हैं, ये सिलेबस में आपको मिल जाएगा और डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पुटअप होता है कि tractive effort का मैक्सिमम क्या रहता है एंड डिराइव कीजिए फ्रंट व्हील ड्राइव के लिए as well as rear wheel drive के लिए। तो हम दोनों ही वन बाई वन डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इस Diagram को समझते हैं एक बार कि कोई भी एक सरफेस है, ग्राउंड सरफेस है, मैंने उसके ऊपर एक व्हीकल एज्यूम किया है, मैंने एक कार बना दिया है, मतलब कि मैंने कार के ऊपर मैं यहाँ पे स्टडी कर रही हूँ, तो यही हमारा क्या होगा, एक सिस्टम होगा। अब यहाँ पर आपको दो व्हील दिख रहे हैं, एक पे मैंने आर मेंशन किया है, एक पे मैंने एफ मेंशन किया है। आर मेंशन किया है मीन्स रियर व्हील है, एफ मतलब कि फ्रंट व्हील है। एंड दोनों व्हील के बीच की डिस्टेंस को हम क्या बोलते हैं, व्हील बेस बोलते हैं। इससे पहले वाले वीडियोस में भी हमने इसके बारे में डिस्कस किया है एंड इसे जनरली बी से डिनोट किया जाता है। ओके, तो मैंने यहाँ पर बी से उसे डिनोट कर दिया है। अब ये जो कार है ये पर्टिकुलर किसी एक डायरेक्शन में तो मूव करेगी, या तो इस डायरेक्शन में एज्यूम कर लो या इस डायरेक्शन में एज्यूम कर लो। तो मैंने एज्यूम किया है कि जो मेरी ये व्हीकल है, ये कार है, ये इस पर्टिकुलर डायरेक्शन में किसी पर्टिकुलर वेलोसिटी से मूव कर रही है, मतलब कि कुछ ना कुछ इसका एक्सेलरेशन होगा। तो एक्सेलरेशन की वैल्यू मैंने मान ली है स्मॉल एफ। जनरली हम स्मॉल ए से डिनोट करते हैं, लेकिन यहाँ पर इस पर्टिकुलर derivation के लिए मैंने स्मॉल एफ से रिप्रेजेंट किया है, तो कोई इश्यू नहीं है। अगर आपको स्मॉल ए कंफर्टेबल रहता है तो आप स्मॉल ए एज्यूम कर सकते हैं। अगर गाड़ी मेरी इस डायरेक्शन में मूव कर रही है तो ऑब्वियसली कोई ना कोई tractive effort जो होगा इस व्हीकल को मूव करवाने के लिए वो भी इस डायरेक्शन में मूव करेगा। तो मैंने एज्यूम कर लिया है वो है एफ एफ। मैंने यहाँ पर एफ इसलिए यूज किया है क्योंकि मैं फ्रंट व्हील के रिगार्डिंग यहाँ पर बात कर रही हूँ। ओके, अब अगर कोई फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में इनर्शिया फोर्स बोल लीजिए या फिर आप रिफ्लेक्शन फोर्स बोल लीजिए, इसके अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट करेगा। तो वो मैंने मान लिया आई एफ। आई एफ का फुल फॉर्म है इनर्शिया फोर्स। एक ओके, तो इसकी वैल्यू भी हम कैलकुलेट करेंगे। यहाँ पर मैंने कैलकुलेट कर रखी है, थोड़ी देर के बाद हम इसको एक्सप्लेन करते हैं। अब ये एक एफ एफ फोर्स है जहाँ पर गाड़ी मूव कर रही है उसी डायरेक्शन में, उसके अपोजिट जो फोर्स है वो हमारा इनर्शिया फोर्स है। अब इस गाड़ी का वेट मैंने किसी पर्टिकुलर एक पॉइंट पर कंसंट्रेटेड एज्यूम कर लिया है और उसी कंसंट्रेटेड पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, सेंटर ऑफ ग्रेविटी। ये हमने पहले ट्वेल्थ में या उससे पहले या जस्ट फर्स्ट ईयर में आपने पढ़ा होगा। तो इस पर्टिकुलर सीजी पे मैंने सारा वेट एज्यूम कर लिया है और वेट मैंने एज्यूम किया है वो मैंने मान लिया है डब्ल्यू इसका वेट है। ओके, अब जो ये सीजी है, इस सीजी की ग्राउंड से जो डिस्टेंस होगी वो मैंने एच एज्यूम कर ली है। कोई ना कोई डिस्टेंस हमें एज्यूम करनी है, आप कुछ भी एज्यूम करो, मैंने यहाँ पर एच एज्यूम कर लिया है।
क्लियर? अब आपने फ्री बॉडी डायग्राम का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा जब आप फर्स्ट ईयर में होंगे या कभी भी जब आपके पर्टिकुलर सिलेबस में आया होगा कि अगर हमारा कोई भी वेट, सपोज करो मैं आर और एफ की बात करूं तो कुछ ना कुछ वेट इनका नीचे की तरफ लग रहा होगा, तो ये इक्विलिब्रियम में कब होंगे, जब कोई ना कोई रिएक्शन अपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पर लग रही हो। तो मैंने मान लिया कि या इस पर्टिकुलर पॉइंट पे इस पर्टिकुलर व्हील के लिए आर आर रिएक्शन है एंड एफ पे आर एफ रिएक्शन है। ये क्या है, टोटल नॉर्मल रिएक्शन है। ओके, अब हम इसकी जो टर्म्स है एक बार और फिर से देख लेते हैं। मैंने यहाँ पे वन बाई वन सारी मेंशन कर दी है ताकि कोई दिक्कत नहीं होगी। डब्ल्यू जैसे कि मैंने बताया weight of the car, C G centre of gravity, B हमारा व्हील बेस, मतलब कि फ्रंट व्हील और रियर व्हील के बीच के जो डिस्टेंस है उसे मैंने व्हील बेस बोला है। स्मॉल एफ की बात करें तो क्या है, मैक्सिमम फॉरवर्ड एक्सेलरेशन, मतलब कि गाड़ी जिस डायरेक्शन में मूव कर रही है उसका maximum acceleration rate. Okay, rate नहीं बोलेंगे, सिर्फ एक्सेलरेशन बोलेंगे। F F maximum tractive effort, जैसे कि मैंने अभी बताया। आर एंड एफ का मतलब रियर एंड फ्रंट व्हील की हम बात कर रहे हैं। और अगर आर आर और आर एफ की बात की जाए तो क्या है, total normal reaction at front and rear wheel. H क्या हो गया आपका, सी जी से लेकर ग्राउंड तक की डिस्टेंस। अब हमने यहाँ पे सिर्फ आई एफ मेंशन किया है तो इसका कुछ ना कुछ वैल्यू होगी। अब वो वैल्यू क्या होगी, न्यूटन्स के लॉ में हमने पढ़ा है कि F is equal to M A, वहां पर ए क्या होता है, एक्सेलरेशन होता है, और यहाँ पर हमने एक्सेलरेशन किससे डिनोट किया है, स्मॉल एफ से डिनोट किया है। तो हमारा जो इनर्शिया फोर्स होगा वो क्या होगा, M multiplication of small F. इसे मैं इस टर्म में भी लिख सकती हूँ, W upon G multiply by F. चाहे आप ये लिखिए चाहे आप ये लिखिए, दोनों का मीनिंग सेम होगा। किस तरीके से होगा ये भी मैं आपको बता देती हूँ, बिकॉज डब्ल्यू की वैल्यू हमें सबको पता है एम जी होती है, W is equal to M G. तो अगर आप डब्ल्यू की जगह एम जी रखते हो, जी एज इट इज रहेगा, एफ मल्टीप्लिकेशन में ऑलरेडी था, तो जी से जी अगर कैंसिल करते हैं तो क्या इक्वेशन बचती है, एम मल्टीप्लिकेशन ऑफ एफ। यही इक्वेशन पहले भी थी, तो आप चाहे ये फॉर्म में लिखो चाहे आप ये फॉर्म में लिखो, बात एक ही है, लेकिन अभी मैंने ये वाली फॉर्म यहाँ पर यूज करी है। क्लियर? अब बात करें कि कोई भी बॉडी, कोई भी ऑब्जेक्ट, कोई भी सिस्टम अगर इक्विलिब्रियम कंडीशन में है तो कुछ कंडीशंस होती है जो हमेशा सेटिस्फाई करती है। आपकी मूविंग कंडीशन में नहीं होगा, वो इक्विलिब्रियम कंडीशन में होनी चाहिए बॉडी। तो क्या कंडीशन होती है वो, वर्टिकल फोर्स, जितने भी वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स लग रहे हैं उनका समेशन अगर आप करोगे तो वो जीरो आना चाहिए। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जितने भी फोर्स लग रहे हैं उसका अगर आप सम करते हो तो वो जीरो के इक्वल होना चाहिए। मतलब कि हम यहाँ पर फोर्सेस को रिजोल्व करवा रहे हैं along X axis and Y axis. अगर मैं यहाँ पर बात करूँ कि ये हमारा कोऑर्डिनेट सिस्टम होता है। अगर आप इस डायरेक्शन में जो फोर्स लग रहा है एक्स डायरेक्शन में, अगर उसको आप पॉजिटिव ट्रीट करते हैं तो जो इसका अपोजिट डायरेक्शन होगा वहां पर आप नेगेटिव ट्रीट करिए। एंड सेम वे में अगर आप वर्टिकली फोर्स को रिजोल्व करवा रहे हैं तो अगर आप वर्टिकली इस डायरेक्शन में पॉजिटिव साइन यूज करते हैं तो जो भी डायरेक्शन अगर इस तरह की होगी डाउनवर्ड तो आप वहां पर नेगेटिव यूज करिए। तो दो इक्वेशंस मैंने लिख दिए, इन्हीं दो इक्वेशंस को हमें रिसॉल्व करना है। अब सबसे पहले इक्वेशन टू की बात करें तो summation of V is equal to zero, मतलब कि सिस्टम में जितने भी फोर्सेस लग रहे हैं उन्हें हमें वर्टिकल डायरेक्शन में रिजोल्व करवाना है। ओके, अब किस तरीके से रिजोल्व करवाएंगे, हमारा जो मेन डायग्राम था, ये हमारा मेन डायग्राम था, ठीक है। अब यहाँ पर इस मेन डायग्राम में ये हमारा पूरा सिस्टम हो गया, बिकॉज इस पर्टिकुलर सिस्टम में नंबर ऑफ फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं। अब उन नंबर ऑफ फोर्सेस में से हमें ये आइडेंटिफाई करना है कि कौन से फोर्स वर्टिकल काउंट होंगे और कौन से हमारे हॉरिजॉन्टल काउंट होंगे। अगर वर्टिकल की बात करें तो एक डब्ल्यू है जो कि वर्टिकली डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, एंड जो हमारा रिएक्शन है R R and R F वो हमारा अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है। आर आर और R R F free body concept, free body diagram का कॉन्सेप्ट होता है, उसी के थ्रू निकला है। यहाँ पर मैं उसे डिटेल से नहीं एक्सप्लेन कर रही हूँ, यहाँ पर मैंने डायरेक्ट यूज किया है। ओके, तो अगर W को अगर आप पॉजिटिव लेते हो तो आर आर और आर एफ को क्या करोगे आप, नेगेटिव लोगे, तो इक्वेशन फॉर्म हो जाएगी। तो यही मैंने किया है, W is equal to R R plus R F, क्योंकि जो डाउनवर्ड था उसको पॉजिटिव लिया है और जो अपवर्ड था उसको नेगेटिव लिया है। तो नेगेटिव अगर उधर जाएगा तो जीरो की जगह क्या हो जाएगा, इक्वल में R F plus R R हो जाएगा। आई थिंक यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अब नेक्स्ट हमें हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में फोर्सेस को रिजॉल्व करवाना है। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की बात करें तो सेम यही डायग्राम हम कंसिडर करेंगे। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की अगर हम बात करें तो एक तो हमारा है एफ एफ जो कि एक्स एक्सिस के अलोंग लग रहा है, और एक इनर्शिया फोर्स है वो भी एक्स एक्सिस के अलोंग लग रहा है, लेकिन दोनों के डायरेक्शन की बात की जाए तो दोनों एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में एक्ट कर रहे हैं। तो दोनों हम एक दूसरे के इक्वल पुट कर सकते हैं, या फिर इसको अगर आप प्लस लेते हो तो इसको आप माइनस ले लो and equal to zero put कर दो, सेम बात है। तो यही चीज मैंने यहाँ पर करी है, F F is equal to W by G F, ये क्या है हमारा इनर्शिया फोर्स है। अब हमने फ्रिक्शन के कॉन्सेप्ट का बेसिक होता है कि जो जिस डायरेक्शन में आपकी व्हीकल मूव कर रहा है उसके अपोजिट डायरेक्शन में क्या होगा, फ्रिक्शन फोर्स भी एक्ट करेगा, और उसकी वैल्यू क्या होती है, म्यू इंटू आर। आर क्या होता है वहां पर, नॉर्मल रिएक्शन होती है। तो वही कॉन्सेप्ट हमने यहाँ पे लगाया है, friction force mu into R. यहाँ पर हम फ्रंट व्हील के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं तो मैंने यहाँ पर F and F notation use किया है। अब इक्वेशन फाइव और सिक्स को देखा जाए तो यहाँ पर भी एफ एफ की वैल्यू है और यहाँ पर भी एफ एफ की वैल्यू है। इन दोनों इक्वेशन को हम इक्वेट कर सकते हैं, इक्वल पुट कर सक-, कर सकते हैं। तो मैंने यहीं पर यही किया है। So using five and six F F is equal to mu R F is equal to W upon G multiply by F. यहाँ तक क्लियर। अब इसके बाद में अगर मुझे आर एफ की वैल्यू निकालनी है तो ये हमारा आर एफ मुझे यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है, तो आर एफ निकालने के लिए इस म्यू को मुझे इधर भेजना होगा तो मेरी आर एफ की वैल्यू आ जाएगी। मैंने ये सेम काम किया नेक्स्ट स्टेप में, म्यू को मैंने एफ के नीचे पुट कर दिया तो हमारा क्या वैल्यू निकल के आ जाएगी, आर एफ की वैल्यू निकल के आ जाएगी, जिसे मैंने इक्वेशन नंबर सेवन नाम दे दिया है। अब हमें सिस्टम का मोमेंट निकालना है। मोमेंट हम किसी भी पॉइंट के रेस्पेक्ट में निकाल सकते हैं, आर के रेस्पेक्ट में भी और एफ के रेस्पेक्ट में भी। यहाँ पर हम आर के रेस्पेक्ट में मोमेंट निकाल रहे हैं। मोमेंट क्या होता है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। यहाँ पर जितने भी फ्री बॉडी डायग्राम हो गया, फ्रिक्शन हो गया, मोमेंट हो गया, ये अप्लाइड मैकेनिक्स या बोले इंजीनियरिंग मैकेनिक्स के बेसिक कॉन्सेप्ट है, उन्हीं को यूज करके यहाँ पर हमने इक्वेशन डिराइव करी है। क्लियर। अब यहाँ पर हमें मोमेंट निकालना है। मैंने मोमेंट आर पॉइंट के रेस्पेक्ट में निकाला है। आर पॉइंट मीन्स मेरा यही वाला आर पॉइंट है, ठीक है। तो इस आर पॉइंट के रेस्पेक्ट में मुझे मोमेंट निकालना है जितने फोर्सेस एक्ट कर रहे हैं उनका। अगर मैं बात करूं आर एफ, तो इस वाले फोर्स के लिए परपेंडिकुलर डिस्टेंस क्या होगी, यहां से लेकर यहां तक की डिस्टेंस परपेंडिकुलर है इस पर्टिकुलर फोर्स के लिए, तो R F multiply by B. Direction क्या बनेगी, ये आर एफ इस तरीके से लग रहा है तो ये एंटी क्लॉकवाइज हमारा एक्ट कर रहा है। तो एंटी क्लॉकवाइज को अगर आप पॉजिटिव लेते हैं तो ऑब्वियसली क्लॉकवाइज को नेगेटिव ले लीजिए, या आप इसका उल्टा भी कर सकते हैं। क्लियर। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर R F multiply by B, यही चीज मैंने यहाँ पर लिखी है, R F multiply by B, anti clockwise था तो पॉजिटिव लिया है। अब क्या है, एक हमारा इनर्शिया फोर्स भी एक्ट कर रहा है। इनर्शिया फोर्स की वैल्यू हमारे यहाँ निकाल ली थी डब्ल्यू अपॉन में जी मल्टीप्लाई एफ, ठीक है। तो अब ये इनर्शिया फोर्स अगर हमारा इधर लग रहा है, मतलब कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको टर्न करवाएगा, तो डिस्टेंस हम कौन सी लेंगे, परपेंडिकुलर डिस्टेंस कौन सी रहेगा यहाँ के लिए। अगर ये इनर्शिया फोर्स हम यहाँ बात करें, फोर्स क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है, आप उसको डायरेक्शन और मैग्नीट्यूड सेम रखिए, आप उसको शिफ्ट कर सकते हो। तो अगर मैं इसे यहाँ पर एक्ट कराऊं तो इस डायरेक्शन में लग रहा है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस कौन सी हो गई इस आर पॉइंट से ये वाली, मतलब कि एच डिस्टेंस। तो क्या निकल के आ रहा है, I F multiply by H, और डायरेक्शन क्या होगी, क्लॉकवाइज नहीं है यहाँ पर, एंटी क्लॉकवाइज है, तो हम पॉजिटिव ही लेंगे। तो plus W upon G F, ये हमारा इनर्शिया फोर्स हो गया, मल्टीप्लाई बाई एच। अब बात करें, एक और फोर्स एक्ट कर रहा है डब्ल्यू। अगर डब्ल्यू की बात करें तो ये इसको किस तरीके से टर्न करवाएगा, ये इसको इस डायरेक्शन में टर्न करवाएगा, मतलब कि ये क्लॉकवाइज है। तो ये फोर्स और डिस्टेंस मैंने यहाँ से यहाँ तक एज्यूम कर लिया कि एल डिस्टेंस है, तो मोमेंट क्या बन रहा है, डब्ल्यू इंटू एल। तो जितने भी क्लॉकवाइज मोमेंट थे वो इधर है, एंटी क्लॉकवाइज इधर है। क्लियर।
अब आप सोचेंगे कि ये भी एक फोर्स है आर आर, इसका क्यों नहीं निकाला? अगर हम इसका निकालते हैं तो फोर्स की वैल्यू तो हमारे पास में आर आर है, लेकिन जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस की अगर हम बात करें तो जिस पॉइंट के रिस्पेक्ट में हम निकाल रहे हैं उसी पॉइंट पर हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस यहाँ पर कोई है ही नहीं, जीरो है। तो जो हमारा ये कंपोनेंट आएगा मोमेंट का वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इसीलिए मैंने यहाँ पर मेंशन नहीं किया है। क्लियर? तो हमारी ये इक्वेशन आ गई है। इस इक्वेशन में इक्वेशन नंबर सेवन को हमने यूज किया है। इक्वेशन नंबर सेवन से आर एफ की वैल्यू को मैंने यहाँ पर पुट कर दिया है, ये वैल्यू मैंने यहाँ पर पुट कर दी है, आर एफ की जगह पर ये वाली वैल्यू मैंने यहाँ पर पुट कर दी है। अब जो कैंसिल कर सकते हो आप राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड में, वो आप कैंसिल कर दीजिए। मुझे सेम टर्म क्या दिख रही है, डब्ल्यू दिख रहा है, तो डब्ल्यू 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 क्या हो जाएगा, पूरा कैंसिल हो जाएगा। अब इस वाली टर्म में एफ अपॉन जी दिख रहा है, इधर भी एफ अपॉन जी दिख रहा है, मतलब कि मैं कॉमन ले लूँ सीधा सीधा, तो मैंने यहाँ पर कॉमन ले लिया, ये इक्वेशन आ गई। अब एफ अपॉन जी की बात करें तो इस पूरे टर्म को आप इसके नीचे लेकर चले जाओ, एल अपॉन, ये मैं ये टर्म लेकर आ गई, B upon mu plus H. Mu क्या है यहाँ पर, कॉफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन है। अगर आप इसी टर्म का एलसीएम ले लेते हो तो ये कंडीशन बन जाती है, और इसी को फर्दर आप सॉल्व करते हो, म्यू को ऊपर भेज देते हो, तो ये आपकी इक्वेशन नंबर एट इजीली आ जाती है। इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, सिंपली हमने सिंपल मैथमेटिक्स यहाँ पर अप्लाई करी है। इक्वेशन नंबर एट नाम दे दीजिए। अब इक्वेशन नंबर एट में देखा जाए तो एफ अपॉन जी की वैल्यू निकाली है, और इक्वेशन नंबर सेवन में देखा जाए तो हमने आर एफ की वैल्यू निकाली है। आर एफ में भी क्या हो रहा है, एफ अपॉन जी बन रहा है, ये देखिए एफ अपॉन जी ये टर्म बन रही है, तो इस एफ अपॉन जी की वैल्यू को मुझे इक्वेशन नंबर सेवन में पुट कर देना है। तो क्या कंडीशन बनेगी, डब्ल्यू अपॉन म्यू और mu L B plus mu H, ये कंडीशन बन रही है। कुछ नहीं किया है, यहाँ से एफ अपॉन जी उठाया जो इसकी ये वैल्यू थी और एफ अपॉन जी की जगह यहाँ पर पुट कर दिया, तो हमारे पास में आर एफ आ गया। अब हमारे पास में आर एफ आ गया, हम क्या आर आर निकाल सकते हैं? आर आर मतलब कि नॉर्मल रिएक्शन रियर व्हील के लिए किस तरीके से निकाल सकते हैं? हमने एक इक्वेशन निकाली थी अभी कुछ टाइम पहले, W is equal to R F plus R R, जिसे हमें इक्वेशन नंबर फोर नाम दिया था। तो अगर हमें आर आर निकालना है तो डब्ल्यू माइनस आर एफ कर दो तो निकल जाएगा। तो यही चीज अब हमें करनी है, W minus R F, R F की वैल्यू मेरे पास में यहाँ पे निकली हुई है सीधी, इसी को उठा के मुझे यहाँ पर पुट कर देना है। क्लियर? अब यहाँ पर भी डब्ल्यू है, यहाँ पर भी डब्ल्यू है, तो सिंप्लीफाई करने के लिए क्या कर सकते हो आप, डब्ल्यू कॉमन ले सकते हो। अगर आप यहीं पर derivation छोड़ना चाहो तो यहाँ पर भी कर सकते हो, और फर्दर सिंप्लीफाई करना ज़्यादा सही रहेगा। डब्ल्यू कॉमन ले लिया और जो टर्म बची वो इस ब्रैकेट के अंदर है। इसको और फर्दर सॉल्व किया है, इस यहाँ पर मैंने क्या किया, एलसीएम लिया और एलसीएम लेने के बाद जो वैल्यू आई है वो मैंने यहाँ पर पुट कर दी है। तो इस तरीके से मैंने आर आर निकाल लिया है। मुझे निकालना क्या था, maximum tractive effort, front wheel drive की हम बात कर रहे थे, मतलब कि एफ एफ हमें निकालना था।
अभी कुछ टाइम पहले डिस्कस किया था एफ एफ क्या था, म्यू इंटू आर एफ। अब म्यू तो हमारा कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन होता है, वो हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं, जो भी मटेरियल है या जिस भी हमारा एक्सपेरिमेंट के थ्रू हम निकाल लेंगे। लेकिन जो आर एफ था वो हमारे पास में नहीं था, वो हमने यहाँ से निकाल लिया। इस आर एफ को यहाँ पर पुट कर दिया तो हमारे पास में क्या आ गया, Maximum tractive effort की वैल्यू आ गई है। और ये हमने जो भी काम किया है ये फ्रंट व्हील ड्राइव के लिए किया है। सिमिलर ये सारा काम हम रियर व्हील ड्राइव के लिए भी करेंगे। इसको मैं नेक्स्ट पार्ट टू एक वीडियो बनाऊंगी, उसी पार्ट टू में मैं ये पूरा मेंशन कर दूंगी। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपका एग्जाम में बड़ा क्वेश्चन फॉर्म होता है कि tractive effort के लिए कैलकुलेशन करनी है, तो ये आपको पूरा करोगे तो आपका एक भी मार्क नहीं कटेगा और फुल आपका ये derivation बिल्कुल सिंप्लीफाइड वे में मैंने एक्सप्लेन किया है पॉइंट टू पॉइंट। अगर ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए इस वीडियो को। थैंक यू सो मच। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।